हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो हमने 10 fill in the Blanks लिए हैं। आप इन सभी fill in the Blanks को एक एक करके देखेंगे और अपने आंसर को उसमें फिट कीजिए, भरिए और ये बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Choose the correct option to complete the sentence. हमें कंप्लीट करना है सेंटेंस को ऑप्शंस को देखते हुए। पहला हमारा क्वेश्चन है नो न्यूज़ डैश गुड। हमारे no news dash good news और हमारे ऑप्शन है हैज़, हैड, is, are. तो हमारे यहाँ पे fill in the Blanks में क्या आना चाहिए? आप अपना आंसर सोचिए, मैं आपको आंसर बताता हूँ। तो हमारे इसमें आना चाहिए is. Is क्यों आना चाहिए? क्योंकि जो न्यूज़ वर्ड है हमारा, जो न्यूज़ वर्ड है हमारा वो क्या है? वो सिंगुलर है। न्यूज़ वर्ड हमारा क्या रहता है? हमेशा सिंगुलर रहता है। तो इसके साथ जो हम हेल्पिंग verb का इस्तेमाल करेंगे वो कौन से इस्तेमाल करेंगे? सिंगुलर का ही इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए? यहाँ पे is आना चाहिए। तो हमारा आंसर क्या हो गया? Is. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Next fill in the blanks. The treasurer and secretary dash left from the bank. Treasurer और सेक्रेटरी ने क्या किया? बैंक छोड़ दिया या बैंक छोड़कर चले गए। तो इसमें हम क्या भरेंगे? देखिए हमारे ऑप्शंस क्या हैं, have, has, are और is. तो इसमें क्या ऑप्शन हमारा ठीक होना चाहिए? आप अपना आंसर सोचिए। The secretary and the treasurer and secretary dash left from the bank. तो इसमें हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? वो होगा हैज़। हैज़ क्यों होगा? क्योंकि जब भी rule होता है, दो सब रेफर करते हैं तो उसमें जो verb आती है वो कौन सी आती है? सिंगुलर verb आती है। तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा? हैज़ हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, हैज़ लेफ्ट और लेफ्ट से हमें पता लग जा रहा है कि थर्ड फॉर्म आनी चाहिए, तो are आ नहीं सकता, is आ नहीं सकता, हैव और हैज़ आना चाहिए। तो लेकिन हमारा ट्रेजरर और सेक्रेटरी क्या है? दो लोग हैं, लेकिन आइडिया क्या है? आइडिया एक ही है कि बैंक को छोड़ दिया, तो क्या आना चाहिए? हैज़ आना चाहिए। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हैज़ हो जाएगा। करेक्ट आंसर हमारा हैज़ हुआ। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है climbing up the steep mountain slopes dash both endurance and stamina. अब इसमें क्या कह रहा है? जब हम माउंटेन पे चढ़ते हैं तो हमें क्या चाहिए होता है? हमें स्टेमिना और एंड्योरेंस चाहिए होता है। तो उसके लिए हमें verb को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो हमारे पास ऑप्शन क्या है? रिक्वायर, रिक्वायर्स, रिक्वायर्ड और रिक्वायरिंग। तो हमारा क्या आंसर हो जाना चाहिए? अच्छा, इसका rule क्या है? इसका rule ये है कि जब भी हम क्लाइंबिंग देखते हैं, जो verb हम स्टार्टिंग में देखते हैं तो उस समय ये पता लग जाता है, जैसे यहाँ पे क्लाइंबिंग देख रहे हैं तो उस समय ये पता लग रहा है कि ये जो verb है वो फर्स्ट फॉर्म है और आईएनजी लगा हुआ है इसके अंदर। तो ऐसे में जो बात का सेंटेंस होगा वो क्या होगा, मोस्टली आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में क्या आना चाहिए, फर्स्ट फॉर्म, उसके साथ एस और एस, तो रिक्वायर, रिक्वायर के साथ हम क्या लगा देंगे, एस, क्या हो जाएगा, रिक्वायर्स। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, रिक्वायर्स। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हुआ, रिक्वायर्स। ठीक है, हमारा करेक्ट आंसर रिक्वायर्स हो गया। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट, आफ्टर यूजिंग, अब देखिए सेम है ये भी, जैसे हमने वापस किया था फर्स्ट फॉर्म आ रही थी, इसमें भी हमारी फर्स्ट फॉर्म आ रही है। After using, after using the computer for a long time, looking into the distance for about, about five minutes, five minutes में यहाँ पे गैप आना चाहिए, फाइव मिनट्स डैश डैश, उसके बाद क्या है, डैश दी आईज। अब ऑप्शन में हमारे क्या दे रखा है, देखिए ऑप्शन में हमें दिया है रिलैक्स, रिलैक्सेस, रिलैक्स और हमारा नेक्स्ट है रिलैक्सिंग। ठीक है, तो हमारा क्या आंसर होना चाहिए, तो ये तो रिलैक्स्ड होना चाहिए था, इसमें स्पेलिंग मिस्टेक है, कोई बात नहीं। लेकिन अब हमारा, हमें पता था कि फर्स्ट फॉर्म आनी चाहिए plus I N G, plus S और एस आना चाहिए, तो हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन रिलैक्सेस। अभी हमने इस rule के बारे में बात की थी। ठीक है, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसको देखते हैं। तो इसमें कह रहा है कि the disabled, the disabled dash easier access to public building. ठीक है, और हमारे ऑप्शंस क्या हैं, हमारे मतलब जो डिसेबल्ड है, जो विकलांग व्यक्ति, वो क्या कर रहे हैं, एक्सेस मांग रहे हैं। किस चीज़ का एक्सेस मांग रहे हैं, पब्लिक बिल्डिंग्स की। तो वो क्या कर रहे हैं, वो क्या करेंगे, डिमांड करेंगे, हैज़ डिमांडिंग। अच्छा, हैज़ के साथ क्या डिमांडिंग आ सकता है, तो हमारा ये ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो गया। were डिमांडेड, were डिमांडेड क्या सेंटेंस की फॉर्म बन रही थी, नहीं, पैसे में सेंटेंस नहीं बन रहा था। नेक्स्ट है डिमांडिंग। डिमांडिंग के लिए क्या हमने यहाँ पे is कहीं देखा या इसके साथ is लगा हुआ है, तो नहीं, तो ये भी हमारा ऑप्शन गलत हो गया। तो हमारा क्या बना, डिमांड, डिमांड बना। तो हमारा सही जो आंसर है वो क्या हुआ, हमारा सही आंसर हो जाएगा डिमांड। और एक चीज़ और देखेंगे इसमें, जो डिसेबल्ड है, एक डिसेबल की बात नहीं की जा रही, डिसेबल यहाँ पे डिसेबल्ड की बात की जा रही है। डिसेबल अगर होता तो एक होता सिंगुलर, तो उसके साथ हम डिमांड्स कर देते हैं यहाँ पे। लेकिन अब ये क्या है, डिसेबल्ड है, डिसेबल्ड यानी कि बहुत सारे ग्रुप हो गया। ठीक है, तो ये प्लूरल verb हो गई, सब्जेक्ट प्लूरल सब्जेक्ट हुआ, और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ क्या आएगा, प्लूरल verb आएगी, तो डिमांड हो जाना चाहिए आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है at least half an hour, at least half an hour of exercise a day dash wonders for one's health. यानी कि अगर हम आधे घंटे एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी लाइफ में क्या है, चमत्कारी परिवर्तन आ सकते हैं, बदल सकती है। तो हमारे ऑप्शंस क्या हैं इसके लिए, पहला ऑप्शन हमारा डू, डज, डन, डूइंग। ठीक है, नेक्स्ट एक चीज़ देखिए, क्या इसमें हमें किसी से पता लग रहा है कि ये हमारा पास्ट इंडेफिनेट है या सॉरी पास्ट परफेक्ट है, नहीं पता लग रहा, तो हम हैज़ का इस्तेमाल नहीं हो रहा तो डन को काट देंगे, ठीक है। ना ही हमें ये पता लग रहा है कि ये कंटिन्यूस है और ना ही इसके साथ कोई हेल्पिंग वर्ब दी है जैसे is am are या was were, तो हम इसको भी काट देंगे। अब बचेगा हमारे पास डू और डज। और डू और डज में से क्या आना चाहिए, देखिए अब क्या है, मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो क्या कर रहा है, हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं एक्सरसाइज, और एक्सरसाइज अपने आप में क्या है, ये है सिंगुलर, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ हमें क्या लगाना पड़ेगा, सिंगुलर सब्जेक्ट एक rule है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हमेशा सिंगुलर verb लगती है, सिंगुलर verb लगेगी तो उसके अंदर <clears throat> verb सिंगुलर लगाएंगे। तो जब हम verb सिंगुलर लगाएंगे तो हमारा ये जो ऑप्शन है verb की फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा प्लस एस और ई एस उसके साथ हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, डू के साथ लगाएंगे एस और ई एस तो हो जाएगा does. At least half an hour of exercise a day dash does wonders for one's health, ठीक है। ये rule आप याद रखिए, singular subject singular helping verb, ठीक है, plural subject plural helping verb, ठीक है। नेक्स्ट सेवंथ देखिए, the French dash noted for their food and fashion. हमारे ऑप्शन क्या है, is, तो जो फ्रेंच है वो किसके लिए जाने जाते हैं, अपने फूड के लिए और फैशन के लिए। और ऑप्शन क्या है, is, are, was और नेक्स्ट हमारा है ऑप्शन हैज, ठीक है। अब <clears throat> इस फ्रेंच, अमेरिकन या ब्रिटिशर्स, तो ये जो ऐसे वर्ड्स होते हैं जो किसी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, इंडियंस, फ्रेंच, अमेरिकन्स, तो ये हमेशा ही प्लूरल रहते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा, हम देख के करेंगे फ्रेंच है सिंगुलर लग रहा है तो हम यहाँ पे is लगा देंगे, लेकिन वो गलत होगा। तो हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, हमेशा ही प्लूरल लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन जो हमारा होगा वो क्या होगा, are ठीक होगा। तो are हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, R is the correct answer, ठीक है। तो are हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए ठीक है, नेक्स्ट <clears throat> are हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं। Next, buying a life insurance policy dash to ensure your children have some security. कि अगर हम लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं तो इससे पता लगता है कि हमारे जो बच्चे हैं उनकी कुछ ना कुछ सिक्योरिटी हो गई है। आगे देखते हैं ऑप्शन क्या है। ऑप्शन हमारा हेल्प, हेल्प्स, हेल्प्ड और हेल्पिंग, ठीक है। अच्छा देखिए अब इसमें क्या आना चाहिए, बाइंग अ लाइफ इंश्योरेंस। तो आप इसमें ये देखिए आप खरीद क्या रहे हैं, जब भी आपको ऐसे पता करना हो क्या खरीद रहे हैं तो आप व्हाट का इस्तेमाल कीजिए सेंटेंस में। आप क्वेश्चन कीजिए what, what are you buying, आप बाय कर रहे हैं अ लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। तो हमारा सब्जेक्ट क्या हो गया, अ लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। तो <clears throat> अ लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी क्या हो गया, सिंगुलर हो गया। तो सिंगुलर के साथ मैंने आपको बताया कि सिंगुलर के साथ क्या आएगा प्रेजेंट में, सिंगुलर के साथ सिंगुलर हेल्पिंग verb आएगी। तो हेल्प हमारा क्या है, प्लूरल है, और हेल्प्स हमारा क्या है, सिंगुलर, क्योंकि हेल्प के साथ एस और एस लग जाएगा तो क्या देगा, सिंगुलर हेल्पिंग verb, ठीक है, और सिंगुलर verb हो जाएगी, सिंगुलर verb आएगी।
तो ये हमारी जो verb है तो क्या होगी, सिंगुलर होगी verb, तो सिंगुलर verb आएगी, सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर verb, तो ये सिंगुलर verb हमारी आनी चाहिए इसके साथ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। The owner of these books, the owner, the owner मालिक, ऑनर ऑफ these इन बुक्स का, the owner of these books dash, ठीक है। हमारा ऑप्शन क्या है, has gone, have gone, has gone, were gone और is gone, ठीक है। तो हमारा जो ऑप्शन है has, have gone, has gone, were gone और is gone, ये हमारे ऑप्शंस हैं। अब जरा क्वेश्चन को एक बार दोबारा से आप देखिए और क्या कह रहा है, the owner of these books. अच्छा देखिए यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट क्या है, ऑनर, ऑनर सब्जेक्ट है और ऑनर है कि ऑनर्स है, ध्यान से देखिए ऑनर है, ये ऑनर है यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट हुआ। अब सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ क्या आएगी, verb या हेल्पिंग verb जो आएगी वो क्या आएगी, सिंगुलर ही आएगी। तो verb आपकी सिंगुलर होनी चाहिए, तो सिंगुलर verb होनी चाहिए, तो हम सिंगुलर verb ढूंढेंगे या सिंगुलर हेल्पिंग verb ढूंढेंगे तो कैसे बनेगा। देखिए हैज़, हैव, हैव हमारा क्या है, प्लूरल है, और हैज़ हमारा क्या है, सिंगुलर है, ठीक है, और verb भी हमारा प्लूरल है और ये हमारा सिंगुलर है, लेकिन पैसिव में सेंटेंस नहीं है तो is नहीं आएगा। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हैज़ गॉन होगा। हैज़ गॉन क्यों होगा एक बार फिर से समझिए, क्योंकि जो हमारा ऑनर है ऑफ these books, अब बुक्स के साथ हम क्या लगा देंगे, गलती कर देंगे कि बुक्स है तो हम हैव लगा देंगे, लेकिन ये बुक्स के साथ नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि जो ऑनर है, जो मालिक है बुक का, वो क्या है, वो गायब है, ठीक है। तो उसके लिए हम सब्जेक्ट को देखेंगे, सब्जेक्ट क्या हमारा ऑनर है, ऑनर हमारा सिंगुलर है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हमेशा सिंगुलर verb ही आएगी या हेल्पिंग verb सिंगुलर ही आएगी, ठीक है। ये rule आपको याद रखना है, मैं बार बार बता रहा हूँ इस वीडियो में। नेक्स्ट rule देखिए, तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर, आंसर हमारा हो जाएगा has gone. Next last question, और आप अपने कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा कि कितने आपके क्वेश्चन ठीक हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the women in the pool dash well, the women in the pool dash well. अब जो वुमेन है वो क्या कर रही है, स्विम कर रही है, तैर रही है या तैरती है, ठीक है। हमें ये ऑप्शन दिए गए हैं, अच्छा तैर रही है वेल। अब इसमें आपको एक छोटी सी ट्रिक सीखनी है, एक छोटा सा वर्ड सीखना है, वही जो मैं आपको पूरी वीडियो में बताता आ रहा हूँ। देखिए द वुमेन, द वुमेन, थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं इसको, द वुमेन। अब वुमेन क्या है, वुमेन पे ध्यान दीजिए, एक होता है डब्ल्यू ओ एम ए एन, एक होता है वुमेन, ये हमारा सिंगुलर होता है और ये सिंगुलर होता है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा प्लूरल, ठीक है, ये सिंगुलर है तो ये हो गया हमारा प्लूरल, ई एन जब लग जाता है प्लूरल हो गया। तो अब हमारा आंसर क्या होना चाहिए, देखिए the women in the pool dash, अगर ये वुमेन रहता तो हमारा आंसर होता सी स्विम्स, स्विम्स बी। लेकिन अब हमारा आंसर ये वुमेन नहीं है तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए? हमारा जो ऑप्शन सब्जेक्ट है वो क्या है? प्लूरल है। तो आंसर भी हमारा क्या होना चाहिए? प्लूरल verb, प्लूरल सब्जेक्ट तो प्लूरल verb होना चाहिए। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? स्विम। हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? Swim. The women in the pool swim well. अब स्विम वेल क्यों हुआ? क्योंकि ये हमारा सब्जेक्ट क्या है? हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है। और यहाँ पे अगर ए एन होता, वुमेन होता है, W O M A N, women होता तो क्या हो जाता? स्विम्स। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? स्विम। अब आप कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए कि आपके कितने आंसर ठीक हुए, और ऐसे ही सीखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक कर दें वीडियो को अगर आपको पसंद आए हो तो। Thank you.